जहां एक और देश में किसान अंदोलन कर रहे हैं वहीं पर केंदर सरकार ने किसानों को एक नई सोगा दी है और उनकी फशलों का जो MSP रेट है minimum supporting price उसको बढ़ाया है तो मोधी सरकार ने कुछ फशलों के minimum supporting price में व्रदी की है जैसे गेहूं की फशल का जो MSP रेट था 2021-22 कंदर उसको बढ़ाकर 2015 रूपे कर दिया गया है और जो का जो supporting price था minimum supporting price 2021-22-1600 रुपे उसको बढ़ा कर 16-35 रुपे कर दिया है और जो चना था जिसका Supporting Price 2021-22 में 21-100 रुपे था उसको बढ़ा कर 52-30 रुपे कर दिया है और मसूर का जो MSP प्राइस था 1100 रुपे उसको बढ़ाकर 5500 यानी 500 रुपे कर दिया है और जो 600 का सपोर्टिंग प्राइस था 4650 रुपे उसको बढ़ाकर 5050 रुपे कर दिया है और जो सूरज मुकी का सपोर्टिंग प्राइस था 5,327 रुपे उसको बढ़ाकर 5,431 रुपे कर दिया है तो इस प्रकार मोधी सरकार ने कुछ फशलों का जो MSP था उसके अंदर बढ़ोतरी की है हाला कि यह जो वरदी हुई है जादा नहीं हुई है किसी फशल में 200 रुपे की वरदी हुई है तो किसी फशल में 300 रुपे की वरदी हुई है इसी प्रकार से मोधी सरकार है वो हर फशलों की जो हर वर्स है वो वरदी है वो फशलों की MSP में करती रहती है तो इस प्रकार से मोधी सरकार ने वर्तमार में किसानों को एक नई सोगात दी है वहीं पर जहां पर वर्तमार में किसान आंदूलन कर रहे हैं तो मोधी सरकार ये लगातार किसानों के हित में अपने कदम है वो उठाते जा रही है